चोकिदार जाकर के कहते ही कि माराथ तेरा गोड़ा चोरी हो गया है हमने उस गोड़े के उपर तड़ाई के उपर गोड़े को पाणी पिलाणी के ले गए वहाँ पर नहीं तो सूरिय बगवान का उजास दिखा और माया रूपी से तेरे गोडे को सोर करके पता नहीं हम बहुत निगा दी लेकिन हमें गोडा कहीं भी निगा नहीं आया इतनी बात को सुनकर के राजा मनी मन के अंदर सोथ फिकर में पड़ता है कि क्या गोडे को कौन ले गया है बताया जाता है कि जिस समय उस गोडे का हरन करने के पसाथ जो कुंति का पुत्तर भीम को चेत होता है और भीम के पास में ले जाकर के वर्ष के तुमे गुरन कहते हैं कि हम गोडे का हरन करके लाए हैं उसी समय के अंदर भीम कहता है आपने किस परकार से गोड़े की चोरी की है किस परकार से गोड़े को मेरे सामने लियाए हो जब में गुरन कहता है कि मैं मेरी राक्षसी माया फैलाया हूँ उसी समय के अंदर भीम कहता है कि तुम्हें दिकार है एक छतरी हो करके और माया रूपी से तुमने गोड़े का हरन किया है आपको दिकार है आपका जीना बेकार है राजा के सामने जाए और युद करके फिर गोड़े को जाई इतनी बात को सुनकर के दोनों कहते हम युद के लिए तयान है उदर से राजा योनासव अपनी सेजा सजा करके और उस जगए आता है और जिस समय बैंकर युद होता है युद के अंदर राजा योनासव की पराजी तो हो जाती है और हाथ जोड़ के कहता है जिस समय बीम ने कहा कि हमारा मेरा भया दरम पुतर अस्तिनापुर के अंदर एक यक रचवारा है और उस यक के अंदर इस गोड़े की जरूत है राजा आती परसन होता है और धन दोलत लेकर के और यक के अंदर राजा योनासव भी अपने साथ हो लेता है नगरी के अंदर जिस समय गोड़ा लेया था और लेयने के पसाथ गोड़े का आरता करते हैं कातिक की जो पूर्णी मा थी कातिक की पूर्णी मा थी वो निकल गई थी इसलिए भगवान स्री किर्शन ने कहा था कि ये कातिक की पूर्णी मा निकल गई है और आपसे बारा मेने बाद में इस गोड़े को छोड़ा जाएगा उसी समय के अंदर किर्शन भगवान वहां से लोट करके दुवार का पुरी में चले जाते हैं और इदर बारा मेना वदीत हो जाते हैं और बारा मेना वदीत होने के पसाथ फिर भगवान स्री किर्शन को बुलाने के लिए बीम जाता है और बीम जाकर के भगवान स्री किर्शन के चन्नों में सीश नवादा है कहता है कि माराज कातिक की पुर्नीमा आ गई है और चाकर के मेरा भाया का यक संपन करवाई है उसी समय के अंदर यक के अंदर सब नर्नारी एकत्रीत होते हैं और जिस समय भगवान श्री किर्षन आकर के द्वार का पुरी के अंदर द्रमराज दिश्टरपना आसन छोड़ता है और भगवान श्री किर्षन खोल खोल करके बताता है कि इस गोडे के पीछे इस गोडे के पीछे स्वृंब अरजन रहेगा और इसकी 8 अक्षणिय सेन रहेगे गोडे के माधे के उपर पतर क्या टकवाता है ये अरजन का गोडा है अगर इस गोडे को कोई पकडने की सक्टी रखता हो तो अरजन से युद करेगा और अगर युद नहीं करता है तो जिस नगरी के अंदर जब भी गोड़ा जाए अपनी धन माया लेकर के और सारा धरम के यक के अंदर बेयाना बताया जाता है कि कातिक की पूर्ण निमा के दिन जिस समय धरमराज युदिश्टन ने गोड़े का पूजन करते हैं और पूजन पाट करने के पसाथ और गोड़े को वहाँ से छोड़ देते हैं पीछे पीछे अरजुन की सेना साख में अरजुन और चलते चलते काकड के उपर जाते हैं और उस काकड के उपर सालव का पूतर अनु सालव सालव का पुत्र अनु सालव उस गोड़े के वो पकड़ता है और पकड़ने के पस्ताथ घोर युद दोता है बताया जाता है कि बगवान स्री किर्शन पर्द्युमन अरजुन सब को मुर्चित कर देता है अंत के अंदर कनन का ही पुत्तर वर्ष के तु अपनी माया फैला करके और अनु सालव के उपर विजय पा लेता है उसी इस नमबर के अंदर दूसरे नमबर के अंदर जब गोड़ा वहाँ से रवान की लेता है और चलता चलता राजा नील दवच की नगरी में जाता है नील दवच की नगरी के अंदर बताया जाता है कि उसी समय के अंदर सेना राजा नील दवच कहता है कि इस समय अरजुन आरा है और अपने से युद करेगा अर्जुन और राजा नील दवच का युद्ध होता है और युद्ध के अंदर हार मान लेता है हार मानने के पसाथ जब एक राणी वहाँ से राजा को छोड़ करके जाती है और एक आखों में जल्ब वाती है तो किस परकार से बहारा है तिर किस परकार से अर्जुन संदा